Namaskar दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम देखने वाले हैं 11th biology Maharashtra board का जो Practical Handbook है उसका first practical study the parts of microscope. तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सो, ये आपका प्रैक्टिकल का बुक है गवर्नमेंट का, बाल भारती का, जिसमें आपको लिखना होता है, प्रैक्टिकल करने होते हैं और आपको बाहर से कोई जनरल नहीं लेना है। ठीक है, ये बहुत अच्छी बात है। आपको सिर्फ इस बुक में ही सब कुछ लिखना है, प्रोजेक्ट कराना है, इसे ही सबमिट करना है, सर्टिफाई कराना है। तो चलिए देखते हैं कि फर्स्ट प्रैक्टिकल क्या दिया गया है। तो सबसे पहले आपको सूक्ष्मदर्शी यानी कि जिसे इंग्लिश में माइक्रोस्कोप कहते हैं, माइक्रोस्कोप नाम से ही साफ है, यानी कि माइक्रो, माइक्रो का मतलब होता है ना कि बहुत छोटी चीज़, छोटी से मतलब बहुत छोटी, जो हमें आंखों से ना दिखाई दे। जैसे कि बैक्टीरिया जिससे हमें बीमारियां होती हैं वो हमें आंखों से नहीं दिखाई देते, उसे हम सिर्फ माइक्रोस्कोप से ही देख सकते हैं। तो ऐसी मशीन जिससे हम छोटी-छोटी चीज़ों को देखें उसे माइक्रोस्कोप कहते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा प्रैक्टिकल। आपका यहाँ पर आप देख सकते हो, सबसे पहले ए दिया है, एक्सपेरिमेंट टू बी परफॉर्म, यानी कि जो भी इस पार्ट में, पार्ट ए में देखो आपका जो बुक है ना 11th biology handbook, इसमें दो पार्ट हैं, ए और बी। ए में जितने प्रैक्टिकल रहेंगे वो आपको परफॉर्म करने होंगे, बी में जितने प्रैक्टिकल हैं उसे सपोर्टिंग एक्सपेरिमेंट कहते हैं। यानी कि उसमें क्या होता है ना, सेटअप सब किया होता है, उसमें आपको कुछ परफॉर्म नहीं करना होता है, सिर्फ जो भी मॉडल वगैरह होगा उसे आपको सिर्फ देखना होता है, उस पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट को देखना होता है और सिर्फ उसका ऑब्जर्वेशन और रिजल्ट लिखना होता है। तो सबसे पहला आपका प्रैक्टिकल है study the part of microscope. तो मैंने आपको माइक्रोस्कोप का इंट्रोडक्शन बता दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो aim to study the parts of compound microscope and their function. तो यहाँ पर आप देख सकते हो उसका requirement, compound microscope, simple microscope. Principle क्या दिया है आप यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है, आप एक बार देख सकते हो। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट लाइन बताई गई है कि compound microscope has following structural components as non optical and optical. तो इसमें मेन दो कंपोनेंट होते हैं माइक्रोस्कोप में, एक ऑप्टिकल और दूसरा नॉन ऑप्टिकल। ऑप्टिकल मतलब जिससे हम देखते हैं, जो मेन वर्किंग यूनिट होता है, जिसका काम होता है किसी भी छोटी चीज़ को मैग्नीफाई करना, और नॉन ऑप्टिकल यानी कि दूसरी सारी चीज़ें। तो नॉन ऑप्टिकल चीज़ें कौन सी हैं? सबसे पहला है बेस, आर्म। आप इमेज देखो यहाँ पर आप समझ जाओगे, इसका आपको कोई ज़्यादा काम भी नहीं है। यहाँ पर ऑप्टिकल कंपोनेंट आप देख सकते हो, टाइप्स ऑफ माइक्रोस्कोप दिया है, एंड यहाँ पर थोड़ा सा थ्योरी वगैरह दिया गया है। उसके बाद देखते हैं आगे क्या है। सो, ये आपका है सिंपल माइक्रोस्कोप, जो आपको यहाँ पर नेम वगैरह है फिल करना है। सो, मैंने यहाँ पर फिल कर दिया है, लेबलिंग कर दिया है, इसका नाम आएगा सिंपल माइक्रोस्कोप। सबसे पहले अगर यहाँ से स्टार्ट किया जाए तो ए आएगा फोल्डेड आर्म, देन यहाँ पर ए है, ये है एडजस्टमेंट स्क्रू। ये स्क्रू की मदद से आप इसका जो हाइट है वो कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद ये स्टैंड है, उसके बाद ये बेस है, उसके बाद ये मिरर है, जिसकी मदद से आप जो भी लाइट रेस है, लाइट का जो इंटेंसिटी है उसको आप कंट्रोल कर सकते हो। देन ये जो है ये चौड़ा सा ए है स्टेज जिस पर आप अपने जो भी चीज़ रहेगा, जो भी आपका स्पेसिमेन सैंपल है उसको आप रखोगे। Then ए है लेंस जिसकी मदद से आप उस चीज़ को, उस स्पेसिमेन को देखने वाले हो। तो ये है सिंपल माइक्रोस्कोप, बड़ा ही सिंपल सा है, इसमें सिर्फ एक लेंस दिया गया है, ये लेंस फिक्स होता है इसका वैल्यू। आगे यहाँ पर आपको कंपाउंड माइक्रोस्कोप इसका लेबलिंग करना है, तो नेम तो सिंपल आ जाएगा कंपाउंड माइक्रोस्कोप, एंड आप इसका लेबलिंग देख सकते हो। सबसे पहले eye piece, then draw tube, then body tube, उसके बाद revolving nose piece, objective, stage, उसके बाद diaphragm, light source, base. So ये इसका लेबलिंग है, आप देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर दिया है कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल, आपको एक टेबल भरना है। सबसे पहले है eyepiece magnification, objective magnification and total क्या होगा। सो यहाँ पर टेन, तो कितना से करेंगे टेन तो फिफ्टी आएगा, तो टेन इंटू फाइव आएगा तो आपका फिफ्टी एक्स आ जाएगा। वैसे ही टेन इंटू फोर्टी फाइव तो four fifty, then fifteen into hundred करेंगे तो fifteen hundred, then twenty into forty five करेंगे तो नाइन हंड्रेड एक्स। सो इस तरह से इसका यहाँ पर आएगा। उसके बाद यहाँ पर कुछ पैसेज टाइप में दिया गया है, जहाँ पर बीच बीच में कुछ आंसर नहीं दिए गए हैं, उसको आपको फिल करना है इस पर्टिकुलर जो बॉक्स में दिया गया है यहाँ पर ब्रैकेट में, उसमें से। तो आप देख सकते हो यहाँ पर सारे आंसर, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। उसके बाद मेन आपके कुछ क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहला दिया गया है how will the wavelength of light affect the magnification of microscope. तो यहाँ पर आप इसका आंसर देखो, जैसे यहाँ पर दिया है the wavelength of light and the magnification of microscope is inversely proportional. So अगर लाइट का जो वेवलेंथ है वो ज़्यादा होगा तो जो मैग्निफिकेशन है वो कम होगा, इसलिए माइक्रोस्कोप में जो लाइट का अमाउंट है उसको कंट्रोल करना पड़ता है, ना ज़्यादा होना चाहिए और ना ज़्यादा कम होना चाहिए। ठीक है, ज़्यादा हो गया तो दिखेगा नहीं अच्छे से आपका सैंपल, कम हो गया तो नहीं दिखेगा, इसलिए इसको मीडियम में अच्छे से करना पड़ता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है which are the part of compound microscope that control the intensity of light entering the viewing area, how. तो इसका आएगा डायफ्राम। कैसे, यहाँ पर आप ये इमेज देखो जो आपको दिया है बुक में। सो ये है आपका डायफ्राम, देखो ये आपका जो यहाँ पर दिख रहा है ये है डायफ्राम, इसके नीचे है लाइट सोर्स। जब बाहर से कोई भी सन का या फिर पर्टिकुलर एक आर्टिफिशियल ट्यूबलाइट का सोर्स का जो लाइट यहाँ पर पड़ेगा लाइट सोर्स पे, तभी यहाँ पर ये जाएगा। बट ये जो डायफ्राम है एक वेल्व की तरह काम करता है, एक गेट की तरह काम करता है। डायफ्राम में एक छोटा ढक्कन जैसा होता है, अगर आप इसको बंद कर दोगे तो लाइट इधर से आगे नहीं जा पाएगा, और इधर से आगे नहीं जाएगा तो आपको जो भी मैग्निफिकेशन है वो मिलेगा ही नहीं। तो आप डायफ्राम को अगर ओपन करोगे तो ये चीज़ आपको थोड़ा-थोड़ा दिखेगा। तो इसका मतलब ये है ना कि जो लाइट का अमाउंट है, जो यहाँ से यहाँ तक लाइट जा रहा है, उसको कंट्रोल कौन करेगा, ये डायफ्राम करेगा। तो सिंपल सा इसका आंसर है, आप देख सकते हो। आपको उसी के बारे में थोड़ा डिटेल में लिखना है।
तो यह है आपका answer, diaphragm control the amount of light entering the lens system. यहाँ पर आप ये देख सकते हो। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है, which precaution you have taken in the porting of microscope. So microscope को यूज़ करते समय आपको कौन सी सावधानियाँ रखनी है। सबसे पहला है, देखो यहाँ पर always pick up a microscope using both hand, one hand holding the arm of microscope and other supporting its base. तो देखो माइक्रोस्कोप को आपको कभी भी ना एक हाथ से नहीं पकड़ना है, इससे क्या चांसेस होते हैं कि माइक्रोस्कोप आपके हाथ से गिर जाए और टूट जाए, इसलिए उसको दोनों हाथों से पकड़ने का, एक हाथ से उसके नीचे थोड़ा बेस जो होता है नीचे का पार्ट उसमें सपोर्ट देने का, और एक हाथ से उसका जो हैंडल होता है उसको पकड़ने का। Then यहाँ पर सेकेंड है, although it may seem tempting, never grab a, grab or carry a microscope by its eye space, eyepiece. तो वही आपको एक हाथ से कभी नहीं पकड़ना है, पकड़ना है किसी भी जगह से। Then third है, when you put the microscope down again, be sure to do on a flat surface such as a table top. So आपको माइक्रोस्कोप को यूज़ करने के बाद अच्छे से किसी प्लेन सरफेस पे रखना है, ऐसा नहीं कि कहीं भी आपने उसे फेंक दिया, उसको अच्छे से ढक कर रखना है। Then यहाँ पर कुछ एमसीक्यू दिए गए हैं। सबसे पहला है which the following is not component of compound microscope. So यहाँ पर आप देख सकते हो ऑप्शन क्या है, stage, base, electron gun, eyepiece. तो ये तीनों जो हैं स्टेज, बेस और आई पीस, ये पार्ट हैं कंपाउंड माइक्रोस्कोप के। इलेक्ट्रॉन गन ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का पार्ट है, इसका नहीं। तो आपका इसका आंसर आ जाएगा इलेक्ट्रॉन गन। Then second है dash collect the light passing through object, तो इसका आएगा डी मिरर, मैंने आपको पिछले अभी कुछ टाइम पहले बताया है। Then third है which of the following regulate the amount of light passing through the slide specimen on the microscope stage, तो इसका भी अभी हमने देखा है, इसका आएगा diaphragm. Then fourth, fifth and six का आप आंसर देख सकते हो। उसके बाद सेवेंथ है match the microscope part listed with the correct function. यहाँ पर माइक्रोस्कोप के कुछ पार्ट दिए गए हैं और उसका फंक्शन क्या है उसको आपको मैच the following करना है। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो ये कुछ फंक्शन है और ये कुछ पार्ट है माइक्रोस्कोप के। तो कौन सा फंक्शन किस पार्ट से रिलेटेड है, कौन से एक पर्टिकुलर उसका जो सेक्शन है उससे रिलेटेड है, आपको यहाँ पर उसका मैच the following करना है। तो देखते हैं कि क्या है इसका आंसर। सबसे पहले है यहाँ पर इस साइड में, लेफ्ट हैंड साइड में, a turn to change from one power to another, तो इसका आ जाएगा लास्ट वाला रिवॉल्विंग नोज पीस, जो सबसे ऊपर का पार्ट होता है। तो forty five x, ten x, उसको हम रिवॉल्व करते हैं गोल गोल घुमा के पावर को, जो मैग्निफिकेशन पावर होती है उसको चेंज करते हैं। तो फर्स्ट ए का आ जाएगा यहाँ पर वी, ठीक है, revolving nose piece. Then B है bring object into rapid but coarse focus, तो इसका नाम से ही साफ है कोर्स, तो इसका यहाँ पर आप देखोगे फोर्थ में लिखा है कोर्स एडजस्टमेंट नोब। तो यहाँ पर क्या होता है ना, अगर आप इसको सेट करते हो तो आपको जो भी स्पेसिमेन है वो दिखता तो है बट अच्छे से नहीं, साफ साफ नहीं दिखता है, बट जल्दी से दिख जाता है।
तो बी का आ जाएगा यहाँ पर आपका फोर्थ वाला। देन सी है attach to the revolving nose piece and contain a lens capable of 45x magnification. So इसका आएगा 1 high power objective. So C का आ जाएगा आपका फर्स्ट वाला high power objective. Then D है direct light into the scope adjustment, तो इसका आएगा 3 मिरर और लैंप। देन उसके बाद लास्ट वाला है E regulate the amount of light entering the scope, तो इसका आएगा सेकेंड डायफ्राम। तो फिर से आपको एक बार मैं बता देता हूँ कि कौन-कौन सा आंसर है। सबसे पहला है a turn to change from one power to another, इसका आ जाएगा फिफ्थ वाला। देन बी वाला जो है इसका आएगा फोर्थ वाला। देन सी वाले का फर्स्ट वाला आएगा। देन डी वाले का आपका थर्ड एंड जो पांचवा है ई, इसका आएगा 2 डायफ्राम। सो इस तरह से इसके आंसर है। गाइस आपको इस प्रैक्टिकल का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलने वाला है, आप जाकर देख सकते हो। सो, यही था आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप चाहते हो कि मैं ये सीरीज़ आगे कंटिन्यू करूँ, आगे 11th biology handbook के वीडियोस बनाऊँ, तो आप कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं अन्य किसी वीडियो में, तब तक आप जाते जाते मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो अपने सवाल पूछने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू गाइस।